केंद्र सरकार ने कोरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए तीसरे लॉकडाउन की घोशना कर दी है जिसमें इलाकों में कोरोना के प्रभाव के अनुसार छूट एवं बंदिशें लगाई गई है तीसरे लॉकडाउन को दो हफ़ते तक बढ़ा दिया गया है यानि की लॉकडाउन अब 17 मई तक जारी रहेगा बिहार की बात करें तो बिहार में संक्रमित मरीजों की संख्या तेज रफतार से बढ़ रही है लोग जहां ठीक हो रहे हैं वही मौत का आकड़ा भी बढ़ ही र रेट और टेस्टिंग के हिसाब से जिलों की नई लिस्ट तैयार की गई है इसमें बताया गया है कि कौन सा जिला किस जोन में आता है और किस तरह की सकती या फिर नर्मी बरती जाएगी इस लिस्ट के हिसाब से बिहार के 38 जिलों में से पांच जिले रेड जोन में शामिल ह वही 20 जिले और इन जोन में शामिल है 13 जिले ग्रीन जोन में शामिल है आपको बता दे कि रेड जोन में उन इलाकों को रखा गया है जहां कोरोना के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है और इन जोन में उन इलाकों को रखा गया है जहां कोरोना के मरीजों की संख्या रेड जोन के मुकाबले कुछ कम है और लोग ठीक भी हो रहे हैं और ग्रीन जोन में वो इलाके हैं जहां या तो कोरोना के केस कम है प्रारंभीक दौर है या लोग स्वस्थ हो चुके हैं या फिर उन इलाकों में कोरोना के केवल संदिग्द मिले हैं इस विदियो के माध्यम से आएव विस्तार से जाने की कौन सा जिला किस जोन में है सबसे पहले बात रेड जोन की रेड जोन में बिहार के पांच जिलो को रखा गया है जहां पर सबसे अधिक कोरोना के केसिस सामने आये हैं मुंगेर, पटना, रोहतास, बकसर, गया अब बात ओर्डिन जोन की ओर्डिन जोन में बिहार के 20 जिलो को रखा गया है जहां कोरोना के केसिस तो मिले हैं लेकिन रेड जोन के मुकाबले थोड़े कम और यहां के लोग ठीक भी हो रहे हैं। शेकपुरा, पूर्णिया, अबंत में बात ग्रीन जोन की, ग्रीन जोन में बिहार के 13 जिलों को रखा गया है। समस्तिपुर, शिवहर, सीतामडी और सुपॉल तो यह बिहार के वो जिले हैं जिन्हें तीन जोन में बाटा गया है कोरोना के प्रभाव के अनुसार। ब्यॉरर रिपोर्ट, लाइफ सिटीज। क्याओ सकतिए कर दो अज़ा खšकतिए करदिए झाल झाल झाल